पाकिस्तान और इंडिया की कैसे हुई सुल्तान में दोस्ती? क्या दंगल और सुल्तान एक बार फिर होंगे आमने सामने? हाड वर्क और स्मार्ट वर्क इन दोनों के बीच हमेशा से ही एक बड़ी और स्ट्रोंग डीवेट देखने को मिली है बड़ी बुजर्ग कहते हैं कि हाड वर्क करो महनक का फल मीठा होता है लेकिन एक तरफ है यूथ जो कि लेजिनस के चलते ढूंड ही लेते हैं कोई ना कोई शॉर्ट कट ऐसे में ही कंक्लूजन निकलता है कि दोनों का मर्जर एक सॉलिड और परफेक कॉंबिनेशन होगा हाड वर्क और स्मार्ट वर्क दोनों को जस्टिफाइ करने आ रही है अली अबबास जफर की नई पेशकर्ष अपनी अपकमिंग सीक्विल सुल्तान टू के साथ जुसमें सल्मान खान का हाड वर्क और मेकर्स का स्मार्ट वर्क आन स्क्रीन उडान भरता नज़राएगा 18 मंच के रीगरस हाड वर्क के बाद ही बोड़ी को फुल फ्रेम में लाने के बाद ही होगी सल्मान की फिल्में एंट्री पाकिस्तान के साथ इंडिया के कभी भी अच्छे तालुकात नहीं रहे हैं लेकिन इसका सिनेमा के काम पर कोई भी असर नहीं हुआ सब लोग हमेशा से ही आपस में एक दूसरे के काम की तारीफ करते हैं और और बहतर करने को लेकर इंस्पायर करते ही दिखे हैं लेकिन इस बार होगी पाकिस्तानी टालेंट की इस फिल्म के साथ बोलिवुड में एंट्री मीशा शेफी जो की बहुत पॉपिलर पाकिस्तानी सिंगर और आक्टर है इस फिल्म के साथ करने जा रही है इंडियन फिल्म इंडास्ट्री को जोई साथ ही जब से सुल्टान 2 के आने की खबर ने मीडिया में बस क्रियेट कर दिया है वही दूसरी तरफ दंगल 2 के भी जलधी रिलीस होने की खबर से लोग दोनों फिल्मों को कमपैर करने लगे है हो सकता है कि इन दोनों फिल्मों की डेट भी आसपास में क्लाश करते देखी जाए और अगर ऐसा होता है तो इस बार कॉंपिटिशन एक दम तक्कर का देखा जाएगा फिल्म का पहला पार रियल लाइफ स्टोरी से इंस्पार होकर मेकर्स द्वारा बनाया गया था और इस बार भी कुछ इसी तरह का जोनर फिल्म में देखने को मिलेगा एक था टाइगर टाइगर जिन्दा है बागी इन सभी फिल्मों को एक बहतरीन साउंड इफेक्ट देने के बाद जूलियस पाकियाम करने जा रहे है फिल्म सुल्तान्टू का स्कोर म्यूजिक लीड हो सकता है इस बार फिल्म को सुल्तान की बेटी लीड देती नजराएगी क्योंकि पिछली फिल्म जहां खतम हुई थी उसके अंत में सुल्तान पिता बन चुके थे और सुल्तान अपनी बेटी को कोश करते हुए देंगे एक नई पहचान अगर आपको भी है सुल्तान टू के जल से जल रिलीस होने का इंतसार तो जुड़े रहिए बॉलिगराथ स्टूडियोज के साथ हमारे इंफोर्मेशन आपको पसंद आई है तो विडियो को कर दीजिए लाइक हमारे चानल को कर दीजिए सब्सक्राइब और हाँ बेल आकों दबाना विलकुल मत भूलना ताकि इस ट्रट पटी चीज़ आपको सबसे पहले देखने को मिले झाल